Good morning, Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। और इस क्लास में हम आपको जो क्वेश्चन बताने वाले हैं तो वो क्वेश्चन आपकी दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन होने वाले हैं, ठीक है। तो इसमें हम 10 मिनट की जो क्लास होने वाली है आपकी, तो इसमें ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कराएंगे और वो क्वेश्चनों में से आपकी जो CET की एग्ज़ाम की दृष्टि से, यानी कि 4, 5, 11 तीनों जो एग्ज़ाम है आपकी, तो 3 दिन की और दोनों शिफ्टों में जो है पूछे जा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ओदक दुर्ग से आपका क्या अभिप्राय है? ओदक दुर्ग से आपका अभिप्राय क्या है? गिरी दुर्ग, धानवन दुर्ग, सैन्य दुर्ग, जल दुर्ग। तो फटाफट से जो है, अगर आपको पता है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो कि भाई इसका आंसर क्या होगा। ओदक दुर्ग से मतलब होता है जल, जल दुर्ग, ठीक है। ऐसा एक दुर्ग है जो चारों ओर जल से घिरा हुआ है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं। ओके, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ठीक है, अब ये वन्य जीव अभ्यारण्य ये स्थान है। अब कौन कौन सा? वन विहार धौलपुर में है तो ये तो राइट हो जाएगा। फुलवारी की नाल उदयपुर में है, ये भी राइट हो जाएगा। और कैला देवी भरतपुर में नहीं है, ये गलत हो जाएगा। शेरगढ़ बारा में है, भरतपुर की जगह ये आएगा भैया करौली में। ओके, करौली में आ जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं अपन। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फरवरी 2022 में राजस्थान राज्य महिला आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? राजस्थान महिला आयोग का अध्यक्ष किसे किया? तो सुमन शर्मा, अंजना मेघवाल, सुमित्रा जैन या रेहाना रियाज। अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट कर देना, हम इसका जो है राइट आंसर हम आपको बता देते हैं। तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा option number D, Rehana Riyaz Chishti, option number D. चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है अपन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं। ओके, निम्न में से कौन सा राजस्थान के बांगर प्रदेश का भाग है? निम्न में से कौन सा राजस्थान के बांगर प्रदेश का भाग नहीं है? नहीं है तो शेखावाटी है ये, तो बेसिन ये भी है, गोडावर बेसिन तो ये भी है। अब कौन नहीं है? बनास का बेसिन जो है भाग नहीं है राजस्थान के बांगर प्रदेश का, तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है अपन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है अपन बढ़ते हैं। ओके बिल्कुल भाई, जाकम सिंचाई परियोजना, जाकम सिंचाई परियोजना राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है? जाकम सिंचाई परियोजना राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है? तो झालावाड़ हो जाएगा, कोटा हो जाएगा, प्रतापगढ़ हो जाएगा, बांसवाड़ा। तो फटाफट से यदि आपको पता है तो वीडियो के नीचे कमेंट करते, और नहीं पता है तो चलिए हम बता देते हैं। तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा जाकम सिंचाई परियोजना जो कि है आपके प्रतापगढ़ में, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल प्रतापगढ़, है ना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है अपन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है अपन बढ़ते हैं। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक खरीफ की फसल नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी एक खरीफ की फसल नहीं है? ठीक है, तो स्टार्टिंग में आ गया गेहूं रबी की फसल है, चावल खरीफ की, ज्वार खरीफ की, मक्का भी खरीफ की, तो आ जाएगा आपका जो है गेहूं। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का जो है राइट आंसर हो जाएगा। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है अपन बढ़ते हैं। ओके भाई चलिए, हम्म मौसम विभाग के अनुसार देखो सामान्य वर्षा से इक्यावन प्रतिशत व अधिक वर्षा में कमी होने पर, या तो इक्यावन परसेंट कमी है या फिर इससे अधिक कमी होने पर सूखा कहते हैं। अब सूखा उसको जो है कितना ज़्यादा सूखा कहते हैं भाई, सामान्य सूखा कहते हैं, भयंकर सूखा कहते हैं या मध्यम सूखा कहते हैं या फिर सूखा कहते ही नहीं है। तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि भयंकर। अब किसी क्षेत्र में ये मान के चलो, ये क्षेत्र है मान के चलो, अब इसमें भैया इक्यावन परसेंट मतलब लगभग लगभग इक्यावन परसेंट या उससे अधिक जो है वर्षा नहीं हो रही है, तो सूखा भयंकर ही होगा ना। ठीक है बिल्कुल। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं। चलिए भाई हम्म प्रसिद्ध कुंभ श्याम मंदिर कहाँ है? प्रसिद्ध कुंभ श्याम मंदिर कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ में, आमेर में, मंडोर में, कुंभलगढ़ में। तो फटाफट से भाई सभी सभी स्टूडेंट कमेंट करें भाई, प्रसिद्ध कुंभ श्याम मंदिर कहाँ है? ओके चलिए भाई, तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा option number A, option number A हो जाएगा चित्तौड़ में, चित्तौड़गढ़ में जो है कुंभ श्याम मंदिर स्थित है। ओके चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं। ओके चलिए भाई ये क्वेश्चन काफ़ी बार आ भी गया हुआ है, ठीक है। राजस्थान के, ठीक है एक सेकेंड, राजस्थान के उद्यमिता, राजस्थान के उद्यमिता भावना की जागरूकता करने हेतु सरकार ने 19-20 अगस्त को राजस्थान डीजी फेस्ट 2022 का आयोजन किस शहर में किया था? उदयपुर में, जोधपुर में, कोटा में, जयपुर में। तो फटाफट से, और इस तरीके के जो भी क्वेश्चन यदि आपके सामने दिखते हैं डीजी फेस्ट 2022 वगैरह, तो ये जो है ज़्यादातर होता है answer Jaipur, option number D बिल्कुल जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है अपन बढ़ते हैं। मीनाकारी की, मीनाकारी की थेवा कला के लिए राजस्थान का कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? मीनाकारी की थेवा कला के लिए राजस्थान का कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? तो बाड़मेर, प्रतापगढ़, नाथद्वारा, जोबनेर। फटाफट से भाई सभी सभी स्टूडेंट कमेंट कर देना यदि आपको पता है तो कि मीनाकारी की जो थेवा कला है वो राजस्थान के ऐसा कौन सा स्थान है जहाँ पर प्रसिद्ध है, तो वो आपका जो है आ, हो जाएगा प्रतापगढ़। ठीक है, प्रतापगढ़ हो जाएगा बिल्कुल, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा प्रतापगढ़। ठीक है बिल्कुल। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं। ओके भाई चलिए हम्म राजस्थान का पहला, राजस्थान का पहला, राजस्थान का पहला सौ प्रतिशत स्वास्थ्य बीमा कवरेज वाला गांव है। ठीक है, राजस्थान का ऐसा पहला गांव कौन सा है जिसमें सौ प्रतिशत स्वास्थ्य बीमा हो चुका है? ठीक है, तो वो निमारदा है, नरेना है, नरसाना है या निमराना है। तो फटाफट से जो है कमेंट कर दे यदि आपको पता है, और नहीं पता है तो चलिए हम बता देते हैं। तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका नरसाना, ऑप्शन नंबर सी। तो नरसाना एकमात्र एक ऐसा गांव है जो राजस्थान का पहला गांव है जिसमें सौ प्रतिशत जो है बीमा हो चुका है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं। ओके भाई चलिए, अब देखो ऊँट से रिलेटेड जितने भी सवाल आ जाते हैं इसका आंसर आप डायरेक्ट बोल सकते हो भाई। ठीक है, राष्ट्रीय ऊँट अनुसंधान केंद्र स्थित है, राष्ट्रीय ऊँट अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? जोधपुर में है, बाड़मेर में है या अजमेर में है, बीकानेर में। ठीक है बिल्कुल। और यदि आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट कर देना, नहीं पता है तो चलिए हम बता देते हैं। तो इसका right answer option number D हो जाएगा बीकानेर। और ज़्यादातर जितने भी ये ऊँट से रिलेटेड सवाल आते हैं तो ये बीकानेर से रिलेटेड ही होते हैं। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है अपन बढ़ते हैं। ओके चलिए भाई, हाँ, इसमें जो है ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपकी एग्जाम की दृष्टि से, ये पूछा जा सकता है भाई, ये ज़्यादा से ज़्यादा पूछा जा सकता है, ठीक है। समुद्र की गहराई में तिरंगा लहराने वाला, समुद्र की गहराई में जाकर तिरंगा लहराया था इन्होंने, अनिल कुमार ने, जो कि एक तटरक्षक बल कमा बल का कमांडो है, ठीक है। और राजस्थान के निम्न में से कौन से जिले? अलवर, भीलवाड़ा, अजमेर, उदयपुर। तो ये है भैया Bhilwara, okay, option number B, Bhilwara जिले के हैं, अलवर नहीं, अलवर गलत है, ठीक है, भीलवाड़ा होगा। तो यदि आपको पता है तो कमेंट कर देना कि हमें पता था बिल्कुल, है ना। ऑप्शन नंबर ए नहीं है, बी है वो, है ना, ठीक है, बिल्कुल। चलिए भाई, हाँ, हाड़ौती प्रजामंडल की जो है स्थापना किसने की? हाड़ौती जो प्रजामंडल है उसकी स्थापना किसने की? अभिन्न हरि ने, या फिर गोपाल लाल कोठिया ने, नाथूलाल जैन ने, या पंडित न्यूनराम शर्मा? फटाफट से भाई, जिनको पता है भाई, जिनको पता है तो वो कमेंट कर दो, जिनको नहीं पता है वो हम बता देते हैं भाई। हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? ठीक है, ये क्वेश्चन था। और
According to testbook.com,
और इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा पंडित न्यूनराम शर्मा एग्जैक्टली, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बिल्कुल। अब चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है अपन बढ़ते हैं, ओके, बिल्कुल। चलिए चलिए भाई, हाँ, 2011 की जनगणना के अनुसार, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के कौन से जिले में प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? क्या वो कोटा है, अजमेर है, डूंगरपुर है, जैसलमेर है? तो चलिए मैं बता देता हूँ, आपको पता था तो आप कमेंट कर देना कि भाई इसका जो है राइट आंसर हमें पता था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जैसलमेर, जैसलमेर में। और कितना कम है वो मैं बता देता हूँ। तो एक सेकेंड, राजस्थान में जो है कितना कम है वो मैं बता देता हूँ। एक सेकेंड, कहाँ गया क्वेश्चन? हम्म, ठीक है, बिल्कुल। चलिए, तो जो वो है आपका जैसलमेर में, और जैसलमेर में भी वो कितना कम है वो मैं बता देता हूँ। जैसलमेर में है सत्रह, सत्रह व्यक्ति पर किलोमीटर के हिसाब से जो है पाए जाते हैं, ठीक है, जैसलमेर में। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं। जीवाश्म उद्यान, जीवाश्म उद्यान कहाँ स्थित है? नागौर में, जैसलमेर में, बाड़मेर में या बीकानेर में? भाई फटाफट से यदि आपको पता है तो वीडियो के नीचे कमेंट कर देना। चलिए नहीं पता है तो हम बता देते हैं। तो जीवाश्म उद्यान है ऑप्शन नंबर बी जैसलमेर में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका जैसलमेर में। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं। चलिए भाई, हाँ बिल्कुल, 1927 में कुंवर मदन सिंह के नेतृत्व में किसानों ने कहाँ आंदोलन किया? तो अलवर है, भरतपुर है, करौली है या बीकानेर में, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है आपके लिए, तो इसको रट के जाना, ठीक है। कुंवर मदन सिंह का जो हो जाएगा वो हो जाएगा करौली, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। करौली में इन्होंने जो है आंदोलन किया था, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है अपन बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है अपन बढ़ते हैं, ओके।
राजस्थान, सर्वप्रथम राजस्थान में कहाँ से पूर्व पाषाणकालीन हस्तकुठार खोज निकाली थी? हस्तकुठार मतलब कुल्हाड़ी, ठीक है, कुल्हाड़ी कुछ इस प्रकार की होती है, ये मान के चलो, ऐसे मतलब मान के चलो, है ना, ठीक है, कुल्हाड़ी है, ठीक है। तो हस्तकुठार कुल्हाड़ी खोज निकाली थी अलवर और टोंक में, चित्तौड़ और भीलवाड़ा में, जयपुर और इंदरगढ़ में, जोध जोधपुरा और सिनारी में। तो यदि इसका आपको आंसर पता है तो कमेंट कर देना, नहीं पता है तो चलिए हम बता देते हैं। सर्वप्रथम राजस्थान में जो पूर्व पाषाणकालीन हस्तकुठार निकाली गई थी तो वो थी भैया आपका जयपुर और इंदरगढ़, जयपुर और इंदरगढ़। ऑप्शन नंबर जो है आपका सी हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। यदि आपको पता था तो कमेंट कर देना बिल्कुल। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है अपन बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है अपन बढ़ते हैं। अभी तक आपने कितने सही हुए कमेंट करके नीचे बता देना बिल्कुल। धौली धूप राजस्थान के किस संत से संबंधित है? तो राजस्थान का जो धौली धूप किस संत से संबंधित है वो आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा, ठीक है। संत चरणदास नहीं होगा, पीपा नहीं होगा, रामचरण नहीं होगा, वो होगा लालदास। क्या होगा भाई? लालदास हो जाएगा आपका। तो ऑप्शन नंबर डी यदि आपको पता था तो नीचे कमेंट कर देना। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है अपन बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है बढ़ते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर जो है अपन बढ़ते हैं। प्रसिद्ध जैत सागर तालाब, ठीक है, प्रसिद्ध जैत सागर तालाब कहाँ स्थित है? डूंगरपुर में या फिर बूंदी में, जोधपुर में, अलवर में? तो फटाफट से जो है सभी सभी स्टूडेंट कमेंट करो भाई, सभी सभी स्टूडेंट जो है कमेंट करें जैत जैत सागर जो है तालाब या फिर झील कहाँ पर स्थित है। बिल्कुल चलिए हम बता देते हैं, कोई बात नहीं, आपको नहीं पता है तो वो देखो डूंगरपुर में नहीं होगा, बूंदी में हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बूंदी, ठीक है बिल्कुल। यदि आपको पता था तो आप कमेंट कर देना कि हमें पता था बिल्कुल। और ये थे आपके जो 20 क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, और बाकी की जो सीरीज होगी वो बैक टू बैक आपको इसी चैनल के माध्यम से मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर देना, शेयर कर देना। साथ में एक और बात बता देते हैं, आपकी रेगुलर लाइव क्लासेज भी होगी, तो वो लाइव क्लास के देखने के लिए आप whatsapp group डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वो ज्वाइन कर लेना, लाइव क्लास चैनल पे मिल जाएगी तो ज्वाइन कर लेना। और जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो है आपका पेपर सॉल्यूशन, आंसर की, उससे पहले जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाले हैं और वो सब आपको जो है इसी चैनल के माध्यम से मिल जाएंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर देना। धन्यवाद।